हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी? I hope बहुत ही अच्छे होंगे, अपनी पढ़ाई में व्यस्त भी बहुत होंगे। एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel E-Learning with priyal पर। डिस्कस करते हैं आज का सेशन। आज हम डिस्कस करने वाले हैं बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है हमारे एग्जाम के व्यू से टॉपिक, जो कि है ओव्यूल, यानी कि ovules क्या होते हैं, इनका स्ट्रक्चर कैसा होता है, स्ट्रक्चर में कौन-कौन से ऑर्गन प्रेजेंट है जिनसे हमारे क्वेश्चन आ सकते हैं, कितने प्रकार के ओव्यूल होते हैं विद एग्जाम्पल, क्योंकि हमारे एग्जाम में ना क्वेश्चन पूछे जाते हैं ovules के एग्जाम्पल्स कि मतलब एग्जाम्पल मेंशन कर देंगे, पूछेंगे इसमें किस तरह का ओव्यूल पाया जाता है। सबसे पहले हमको जानना ये जरूरी होता है कि हमारे एग्जाम में क्वेश्चन किस तरीके के आते हैं। समझ में आया? लास्ट में मैंने क्वेश्चन भी पुट किए हैं कि जो हमारे एग्जाम में पूछे जाते हैं, फिर जिनकी उम्मीद है एग्जाम में पूछे जाने के, ऐसे क्वेश्चंस को भी मैंने लास्ट में इंक्लूड किया है। तो पूरी वीडियो को लास्ट तक देखना है। सबसे पहले हम लोग बात करेंगे ओव्यूल के बारे में, स्ट्रक्चर के बारे में, उनके ऑर्गन्स के बारे में। सबसे पहले मैं आपको बता दूं बेसिकली ओव्यूल होता क्या है। ध्यान से सुनना एक एक बात को, बेसिक सी बात मैं आपको समझाते हुए चल रही हूँ कि जो ऑर्गन एक ऐसा ऑर्गन है ओव्यूल जो कि seed बनाता है फ्लावरिंग प्लांट में। बस आप इतनी बात अभी याद नोट कर लो कि ऑर्गन एक वो, सॉरी, ovules एक ऐसे ऑर्गन होते हैं जो कि seed बनाते हैं सभी फ्लावरिंग प्लांट में। ठीक है, एक छोटी सी बात और इस साथ ऐड कर लेते हैं कि रिप्रोडक्टिव सेल्स कंटेन करते हैं। ये कौन सी सेल है? वो फीमेल रिप्रोडक्टिव सेल्स अपने अंदर कंटेन करके चलते हैं ovules. ठीक है जी, तो बात समझ में आ गई है आपको ये। अब मैं आपको बताती हूँ स्ट्रक्चर के बारे में। ये जो स्ट्रक्चर आप देख रहे हैं ना, सबसे पहले जो एक मैच्योर ओव्यूल है उसके कुछ पार्ट होते हैं, जैसे कि एम्ब्रियो सैक एक बेसिक पार्ट है उसका। नेक्स्ट होता है न्यूसेलस, बेसिक पार्ट बता रही हूँ, इंपॉर्टेंट सभी हैं लेकिन बेसिक। और तीसरा है इंटीग्यूमेंट। तो तीन पार्ट जो हैं किसी भी ओव्यूल के वो इंपॉर्टेंट हैं। अभी तक मैंने आपको सिर्फ क्या चीज़ बताई कि जो ओव्यूल है ये seed बनाते हैं सभी फ्लावरिंग प्लांट में राइपन्स होने के बाद। ठीक है, फीमेल रिप्रोडक्टिव सेल्स को कंटेन करते हैं, ये भी बात हमने समझ ली। अब हम समझते हैं कि तीन चीज़ इंपॉर्टेंट है, एक तो एम्ब्रियो सैक, दूसरा न्यूसेलस और तीसरा इंटीग्यूमेंट। तीन बात इसकी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट बात करते हैं, देखो भाई मैंने तीन चीज़ आपको बता दी। अब हम बात करते हैं एम्ब्रियो सैक के बारे में। जो सेंटर में आप देख रहे हैं ना, जो पूरा पोर्शन है that is called embryo sac. ये क्या है भाई? ये होता है एम्ब्रियो सैक। समझ गए आप, ये पूरा एम्ब्रियो सैक का पोर्शन है। एम्ब्रियो सैक जो होता है ये होता है एट न्यूक्लिएट, अभी समझ लेना यहाँ, eight nucleate seven celled, eight nucleate और सेवन सेल्ड, ये जो हमारा एम्ब्रियो सैक है ये होता है that means mature female gametophyte आप इसको कह सकते हैं। ठीक है, अब हम बात करते हैं एम्ब्रियो सैक आपने पढ़ लिया, क्या पढ़ा एम्ब्रियो सैक के बारे में कि ये एट न्यूक्लिएट और सेवन सेल्ड है। ठीक है, ये तो बहुत बार आप पढ़ते आए हैं, बेसिक बात है, लेकिन फिर भी ये आपको रटने वाली चीज़ है, रट लो बिल्कुल अच्छे से। मैं ये नहीं कर रहा रटिफिकेशन गलत, लेकिन कुछ चीज़ों में रटना चाहिए आपको। ठीक है, एट न्यूक्लिएट सेवन सेल्ड है हमारा एम्ब्रियो सैक, जो कि पूरा फुली मैच्योर क्या है, फीमेल गैमेटोफाइट है। यहाँ तक बात क्लियर हो जाती है। एम्ब्रियो सैक के बाहर आप जो पोर्शन देख रहे हैं ना, ये वाला, दैट इज कॉल्ड न्यूसेलस। ये सेकेंड पोर्शन होता है ओव्यूल का, ये है न्यूसेलस। न्यूसेलस के बारे में बात, न्यूसेलस क्या है, जो कि एम्ब्रियो सैक को घेरे हुए है, वो क्या कहलाता है, वो न्यूसेलस कहलाता है। न्यूसेलस क्या कर रहा है यहाँ पे, एम्ब्रियो सैक को घेरने का काम कर रहा है, जो कि क्या है, ये होता है आपका टू एन। ठीक है जी, ये बात भी आपने समझ ली। न्यूसेलस क्या है, टू एन है, बेसिक बात है ये। अब देखो नेक्स्ट बात, न्यूसेलस के चारों तरफ आप ये कवरिंग देख रहे होंगे ना, ये वाली कवरिंग, ये जो कवरिंग है, ये जो कवरिंग है, ये न्यूसेलस को घेरे हुए है। इसे हम क्या कहते हैं, इसे हम कहते हैं इंटीग्यूमेंट। तो तीसरा पोर्शन क्या हो जाता है, इंटीग्यूमेंट। पहला क्या पढ़ा, embryo sac, fully mature, uh, gametophyte, female gametophyte, फिर न्यूसेलस जो कि डिप्लोइड है यानी कि टू एन होते हैं और एम्ब्रियो सैक को घेरे हुए हैं। तीसरी चीज़ हमने पढ़ी इंटीग्यूमेंट। इंटीग्यूमेंट बेसिकली होते क्या है, इंटीग्यूमेंट का काम होता है, ये भी टू एन होते हैं, न्यू, न्यूसेलस को घेरे हुए हैं, और ये एक भी हो सकता है न्यूसेलस, सॉरी इंटीग्यूमेंट कवरिंग जो है, और ये दो भी हो सकती है। यहाँ दो दिख रही है ना आपको, यहाँ दो कवरिंग है। यदि दो इंटीग्यूमेंट प्रेजेंट होते तो हम ओव्यूल को कहेंगे बाईटैगमिक। तो ये जो ओव्यूल है जिसमें कि आपकी ये दो इंटीग्यूमेंट दी, ये दो है ना, ये इनको कहेंगे बाईटैगमिक। बाई मतलब दो, टैगमिक मतलब इंटीग्यूमेंट। जो दो लेयर से घिरा हुआ है न्यूसेलस वो बाईटैगमिक। यदि सिंगल लेयर प्रेजेंट है, सिंगल इंटीग्यूमेंट प्रेजेंट है तो उसको कहेंगे यूनिटैगमिक। यदि इंटीग्यूमेंट है ही नहीं तो उसको क्या कहेंगे, एटैगमिक। ये भी होते हैं, एग्जाम्पल्स मेंशन करूंगी आगे। ठीक है जी, ये बात आपको यहाँ तक समझ में आ जाती है। अब देखो इंटीग्यूमेंट न्यूसेलस को सारे तरफ से घेरे हुए हैं, दिख रहा है आपको बहुत अच्छे से, यहाँ भी इंटीग्यूमेंट, यहाँ भी। लेकिन ये जो रीज़न है भाई, यहाँ क्यों नहीं इंटीग्यूमेंट? क्योंकि रीज़न है माइक्रोपाइल। माइक्रोपाइल जो होते हैं यहाँ पे इंटीग्यूमेंट की कवरिंग नहीं होती है, ये सबसे टॉप रीजन होता है माइक्रोपाइल का। ठीक है जी, तो माइक्रोपाइल होते हैं सबसे एपेक्स रीजन जो होता है ओव्यूल का, जो कि एक छिद्र बनाता है, इसकी तरफ से सारा जो खाना पीना है वो इसके थ्रू जाता है। तो माइक्रोपाइल बेसिकली ये टॉप रीजन होता है किसका, ओव्यूल का। बेसिक रीजन क्या होता है, बेस जो है ओव्यूल का वो बेस है कैलाजा, जो कि क्या है, बेस है, जो कि कहाँ प्रेजेंट है, ये पोर्शन है, इसको कहते हैं हम कैलाजा। यहाँ तक बात समझ में आ गई। अब जो ओव्यूल है ये प्लेसेंटा से अटैच रहेगा एक स्टॉक के द्वारा। ये जो स्टॉक है ना, ये फ्यूनिकुलर जिसको हम कहते हैं, ओव्यूल किससे अटैच है, जो ओव्यूल है ये प्लेसेंटा से अटैच होता है किसी एक लाइन के द्वारा, किसी एक ऑर्गन के द्वारा, उसे हम कहते हैं फ्यूनिकुलस। समझ में आई ये बात भी आपको समझ में आ गई। अब देखो एक पॉइंट, जहां पर अटैचमेंट हो रही है ओव्यूल की, पूरी ओव्यूल की जो बॉडी वो अटैच कर रही है एक स्टॉक से, फ्यूनिकल से। ओव्यूल की बॉडी फ्यूनिकल से जुड़ रही है एक ऑर्गन के माध्यम से, उस ऑर्गन को हम लोग कहते हैं हाइलम।
और ये जो लाइन आप देख रहे हैं darkish line, that is called vascular strands. ठीक है, नेक्स्ट बात अगर हम करते हैं, सबसे नेक्स्ट अगर मैं आपको बताऊं तो यहाँ एम्ब्रियो सैक वाले रीजन में जो हम ये देख रहे थे ना, अब हम सारी बाहर की चीज़ें कवर कर ली हमने, सेंट्रल सेल पर आ जाते हैं। ये है हमारा एम्ब्रियो सैक। ठीक है जी, एट न्यूक्लिएट है, सेवन सेल्ड है, जिसमें कि आप यहाँ देख सकते हो एक तो एग प्रेजेंट होता है, एग कितना है, सिंगल एग प्रेजेंट है कि सेंटर में है, और दो प्रेजेंट है सिनर्जिड। ये दो एग और एक सिनर्जिड मिलकर बनाते हैं क्या, एग अपैरेटस। एग अपैरेटस क्या होता है, ये जो तीनों पोर्शन है लास्ट में तीनों पोर्शन है, ये बनाता है एग अपैरेटस, जिसमें कि दो तो सिनर्जिड्स हैं और एक एग है जिसको कि हम ऊसफेयर भी जानते हैं। ठीक है जी, ये बात आपको समझ में आ गई। टू पोलर न्यूक्लियाई हैं और यहाँ पर ये एंटीपोडल सेल जो कि टॉप में प्रेजेंट होते हैं। यहाँ तक का पोर्शन आपको समझ में आ गया। ठीक है, अब हम बढ़ते हैं आगे। एम्ब्रियो सैक हमने पूरा समझ लिया, क्या होता है वो हमने समझ लिया, इसके ऑर्गन्स का काम क्या है ये हमने समझ लिया। अब हम आगे बढ़ते हैं, अब हम बात करते हैं भाई जो हमारे ovules हैं इनके प्रकार कितने होते हैं। विद स्ट्रक्चर समझाऊंगी एक एक चीज़ को। तो बीजांड के प्रकार कितने होते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। सबसे पहले हम करेंगे ऑर्थोट्रोपस के बारे में बात। ऑर्थोट्रोपस मतलब कि स्ट्रेट, जो स्ट्रेट ओव्यूल है उसको शॉर्ट में स्ट्रेट कहते हैं, वैसे ऑर्थोट्रोपस जिसमें कि माइक्रोपाइल, कैलाजा और फ्यूनिकल ये सिंगल एक लाइन में प्रेजेंट होते हैं। स्ट्रक्चर दिखाती हूँ आपको साथ के साथ, देखो ये स्ट्रक्चर है। यहाँ आपने देखा कि माइक्रोपाइल, ये रहा माइक्रोपाइल जो पोर है, ये एम्ब्रियो है, ये भी सिंगल लाइन में प्रेजेंट, मतलब सीधी लाइन में एक प्रेजेंट है, और ये खैलाजा है और ये फ्यूनिकल है। चारों चीज़ें एक लाइन में प्रेजेंट है, दिख रहा है आपको, चारों चीज़ें एक लाइन में प्रेजेंट है, इसलिए स्ट्रेट ओव्यूल बन रहा है। स्ट्रेट है तो हम उसको कहेंगे ऑर्थोट्रोपस। समझ में आया? अब क्वेश्चन ये अराइज होता है, सारी चीज़ें एक लाइन में प्रेजेंट है, ऑर्थोट्रोपस है। क्वेश्चन आता है कि कौन सी फैमिली में प्रेजेंट होते हैं इस तरह का ओव्यूल। तो देखो भाई, family Polygonaceae, Piper plant, Piper Piperaceae family, इनमें ऑर्थोट्रोपस तरह का ओव्यूल प्रेजेंट होता है। बहुत सारे जिम्नोस्पर्म्स में भी ये ओव्यूल देखने को मिलता है। ये बात आपको समझ में आ गई। नेक्स्ट बात करते हैं, कुछ भी चीज़ समझना है तो मुझे कमेंट सेक्शन में बताया करें आप। नेक्स्ट सेकेंड टाइप है एनाट्रोपस, जिसको हम शॉर्ट में कहते हैं इन्वर्टेड, यानी कि उल्टा ओव्यूल। इन्वर्टेड यानी कि एनाट्रोपस ओव्यूल सेकेंड प्रकार है ovules का। ठीक है जी, इसमें क्या होता है कि जो बॉडी होती है ओव्यूल की वो कंप्लीटली इन्वर्टेड है, यानी कि पूरा 180 डिग्री का जो ओव्यूल है वो उसमें प्रेजेंट होता है, मतलब कि पूरा बेंड हो जाता है। माइक्रोपाइल और हाइलम एक दूसरे के काफ़ी क्लोज आ जाते हैं। इस वाले एग्जाम्पल में आप यहाँ देख सकते हैं, ये है हमारा एनाट्रोपस, जिसमें कि जो ओव्यूल है ये पूरा इन्वर्टेड हो चुका है। ठीक है, माइक्रोपाइल और कैलाजा बिल्कुल सामने सामने है इसमें। तो यहाँ आप देख सकते हैं कि ये है एनाट्रोपस, जो कि बहुत सारे जिम्नोस्पर्म्स में देखने को मिलते हैं। क्वेश्चन फिर वही आता है कि भाई ये एग्जाम्पल क्या क्या है इसके, तो आप देख सकते हैं All plants of Gamopetalae, Gamopetalae के जितने भी प्लांट्स हैं सब में एनाट्रोपस होता है। और एक बात याद रखना, जितने भी एंजियोस्पर्म्स हैं उनकी 80% में, मोस्टली जो एंजियोस्पर्म्स हैं 80% एंजियोस्पर्म्स में एनाट्रोपस प्रकार का ओव्यूल देखने को मिलता है। ये बात इंपॉर्टेंट है, ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा भी गया है कि मेजॉरिटी ऑफ एंजियोस्पर्म्स में कौन से प्रकार का ओव्यूल होता है, that is anatropous, जो कि इन्वर्टेड है। ठीक है, नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं एम्फीट्रोपस के बारे में। ये एम्फीट्रोपस है, इसमें क्या होता है एम्फीट्रोपस में कि जो, अ, पूरा वो होता है ना ओव्यूल, पूरा इस तरीके का हो जाता है। देखो यहाँ पे ये है इन्वर्ट एम्फीट्रोपस। एम्फीट्रोपस में जो ओव्यूल का कर्वेचर होता है बिल्कुल क्लियर दिखाई देता है, यानी कि एम्ब्रियो सैक जो है ना इसका, वो घोड़े की नाल के आकार का होता है, यानी कि हॉर्स शू शेप्ड। ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया है, पूछा भी जा सकता है आगे भी। तो एम्फीट्रोपस में जो ओव्यूल है, जो एम्ब्रियो सैक होता है, वो घोड़े की नाल के आकार का होता है। ये बात आपको याद रखनी है। फैमिली है जैसे कि आली मेसी, सॉरी एलिस मेसी फैमिली है, पॉपी में देखने को मिलते हैं इस तरह का जो ओव्यूल है। मिराबिलिस में, लेमना में इस तरह का जो ओव्यूल है वो इन प्लांट्स में देखने को मिलता है। तो हॉर्स शेप्ड कौन सा है? ये है हमारा एम्फीट्रोपस। नेक्स्ट बात करते हैं फोर्थ पॉइंट की, जिसमें कि हमसे पूछा गया है कि भाई कैमिलोट्रोपस प्रकार का ओव्यूल किस में होता है और किस तरह का होता है। ये जो ओव्यूल है काफ़ी कर्व्ड हो जाता है, माइक्रोपाइल बिल्कुल डायरेक्ट सामने होता है कैलाजा के। तो ये होता है कैमिलोट्रोपस, जिसका एग्जाम्पल आप देख सकते हैं। मैं आपको स्ट्रक्चर के माध्यम से बताऊंगी। ये है भाई कैमिलोट्रोपस, ये माइक्रोपाइल हो गया, कैलाजा हो गया, ठीक है। तो ये कैमिलोट्रोपस है। इसके एग्जाम्पल क्या क्या होते हैं कैमिलोट्रोपस के, जैसे कि लेग्यूमिनेसी के जितने भी प्लांट हैं, लेग्यूमिनेसी फैमिली में देखने को मिलते हैं आपको इस तरह का जो ओव्यूल है वो लेग्यूमिनेसी में, क्रूसीफेरी में देखने को मिलते हैं। एग्जाम्पल्स जो हैं और फैमिली जो है ना, उनको ध्यान से लर्न कर लेना, क्योंकि ये क्वेश्चन हर बार आपसे एक दो क्वेश्चन ओव्यूल से आ ही जाते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, नोट करना सभी पॉइंट्स को। सेशन पसंद आए ना तो प्लीज़ लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना। सब्सक्राइब करने में कंजूसी क्यों करते हैं आप लोग? इतना बेहतर, इतना ऑथेंटिक कंटेंट मैं आपको प्रोवाइड कराती हूँ, तो इसलिए लाइक, सब्सक्राइब और शेयर भी कर दिया करें। कॉमेंट करके बताना आपको सेशन कैसा लगा। नेक्स्ट बात करते हैं हेमीट्रोपस के बारे में। जो भाई हेमीट्रोपस है ना, इसका एक बार स्ट्रक्चर मैं आपको दिखाऊं। रेननकुलेसी फैमिली जो रेननकुलेसी उसमें देखने को मिलता है, ये है हेमीट्रोपस। हेमीट्रोपस के बारे में बात ये होती है कि न्यूसेलस और इंटीग्यूमेंट बिल्कुल एक राइट एंगल पे होते हैं फ्यूनिकुलस की, ये रेननकुलस में होता है। नेक्स्ट बात करते हैं सिर्सिनोट्रोपस की। सिर्सिनोट्रोपस में देखो पूरा 360 डिग्री रिवॉल्व हो रहा है, ये जो ओव्यूल है पूरा 360 डिग्री रिवॉल्व हो गया ओव्यूल, ठीक है जी। ये होते हैं ओप्यूंटिया में। ओप्यूंटिया में सिर्सिनोट्रोपस तरह का देखने को मिलता है। क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया कि सिर्सिनोट्रोपस जो है इस तरह का ओव्यूल किस में देखने को मिलता है, तो वो है किसमें, ओप्यूंटिया में। यहाँ भी देख लेते हैं, तो ओपियंटिया है, कैक्टेसी के कुछ मेंबर्स हैं, उनमें इस तरह का ओव्यूल देखने को मिलता है, ठीक है। अब देखो मैंने आपको पूरी डिटेल थ्योरी बात कर ली है, ovules क्या होते हैं, कितने प्रकार के होते हैं, उनके स्ट्रक्चर कौन-कौन से, उनके ऑर्गन्स क्या हैं, सब हम बात कर चुके हैं। लेकिन अब हम बात करेंगे कि भाई क्वेश्चन किस तरीके के पूछे जा सकते हैं ओव्यूल से, तो वो देखें। सबसे पहला क्वेश्चन देखते हैं, बहुत बार पूछा भी गया ये question. The ovule in which micropyle lies at one end while chalaza and hilum lies at opposite end is called as, यानी कि जिसमें सब चीज़ें स्ट्रेट में होती हैं, एक साइड माइक्रोपाइल है, दूसरी साइड कैलाजा और हाइलम है। ये किस में होता है? ऑर्थोट्रोपस में होता है, एनाट्रोपस में, एम्फीट्रोपस में, कैमिलोट्रोपस में। तो आपने पढ़ा था जहाँ सारी चीज़ें एक लाइन में प्रेजेंट है उसे हम क्या कहते हैं? ऑर्थोट्रोपस। तो हमारा फर्स्ट ऑप्शन ठीक हो जाएगा। कौन कितना बेंड हुआ है, कितना कर्वेचर है एम्ब्रियो सेक का, वो मैंने आपको सभी बताया है, तो इसलिए हर चीज़ को ध्यान से समझना है हमने। सेकेंड पॉइंट है polygonum type of embryo sac is. Polygonum प्रकार का एम्ब्रियो सेक कैसा होता है? Eight nucleate seven celled, eight nucleate eight celled, seven nucleate seven celled या फिर सेवन न्यूक्लिएट सिक्स सेल्ड। ये जो पॉलीगोनम प्रकार का एम्ब्रियो सेक है ना, बहुत ही ज़्यादा कॉमन है, यानी कि बहुत सारे प्लांट्स में इसी तरह का ओव्यूल देखने को मिलते हैं, एम्ब्रियो सेक देखने को मिलता है। एट न्यूक्लिएट सेवन सेल्ड होता है ये। ये सबसे पहले पॉलीगोनम में देखा गया था कुछ बायोलॉजिस्ट ने, इसलिए इसको कहा गया था पॉलीगोनम टाइप ऑफ एम्ब्रियो सेक, ठीक है। तो पहला ही पॉइंट है, इसको नोट कर लेना, eight nucleate seven celled. Next question, in majority of angiosperms the ovule is. ये सभी क्वेश्चन बहुत बार पूछे गए और एक्सपेक्टेड है कि एग्जाम में नेक्स्ट बार भी पूछे जाएं। मेजोरिटी कहती है कि जो एंजियोस्पर्म्स के जो ज़्यादातर फैमिलीज हैं, मतलब प्लांट्स एंजियोस्पर्म्स के, उनमें ovules किस तरीके के होते हैं? कैमेलोट्रोपस हैं, हेमी एनाट्रोपस हैं, एम्फीट्रोपस है, फिर एनाट्रोपस। बताया था मैंने आपको जब मैं थ्योरी करा रही थी कि जो एनाट्रोपस है ना, अराउंड 80% एंजियोस्पर्म्स में एनाट्रोपस प्रकार का ओव्यूल देखने को मिलता है, ठीक है। Next fourth question, last question है, elongated cells present at the micropylar end of the embryo sac are called. बताया जब मैंने स्ट्रक्चर आपको पढ़ा रही थी, मैंने तब बताया था सिनर्जिड्स कहाँ हैं, इलोंगेटेड सेल्स होती हैं ये, तो ये होते हैं सिनर्जिड्स, ठीक है। तो सिनर्जिड्स का राइट ऑप्शन हो, इलोंगेटेड सेल्स हो जो माइक्रोपाइलर में प्रेजेंट होती हैं, नीचे प्रेजेंट होती हैं, ऑब्वियस सी बात है। तो यहाँ हम पूरा ovules का सेशन डिस्कस कर चुके हैं। कोई चीज़ आपको समझ में नहीं आई तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना, और नेक्स्ट सेशन क्या होगा ये मुझे बता देना, यदि आपको कुछ इंपॉर्टेंट जल्दी से पढ़ना है तो वो भी, वरना मैं तरीके से पूरा सिलेबस कराते चली रही हूँ, ठीक है। नेक्स्ट डिस्कस करेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक। तब तक लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना।